गाइस, आपने कहावत तो सुनी होगी कि जैसा हम सोचते हैं वैसा हम बन जाते हैं। अगर हम इसे साइंस की भाषा में समझें तो ये एक तरह का लॉ ऑफ अट्रैक्शन होता है। और आपने देखा भी होगा कि आज तक जितने भी लोग सफल हुए, फिर चाहे वो एक्टर्स हों या फिर बड़े बड़े बिजनेसमैन, सभी ने कभी ना कभी ये जरूर सोचा होगा कि काश मैं भी सफल हो जाऊं। पर वो ऐसा करते क्यों हैं? क्या लॉ ऑफ अट्रैक्शन की पावर इतनी ज्यादा होती है कि इससे कोई भी इंसान सफल हो सकता है? और अगर ऐसा है तो दुनिया के चंद लोग ही सफल क्यों हैं? असल में ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन की टेक्निक हर किसी को समझ में नहीं आती। इसे समझने के लिए आपको एक अच्छे मेंटोर की जरूरत है। यकीन मानिए, ये सब कुछ आप भी सीख सकते हैं एक ऐसे मेंटोर से जिन्होंने खुद 10 लाख से ज्यादा लोगों को ट्रेन किया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं well known mentor Mitesh Khatri. DDLJ यानी कि दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे शाहरुख खान की उन चुनिंदा फिल्मों में से एक है जिसे भूल कर भी कोई भुला नहीं सकता। लेकिन जरा सोचिए कि अगर इस फिल्म में शाहरुख खान की जगह हॉलीवुड के एक्टर tom cruise होते तो। जी हां गाइस, आप बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं। फिल्म के डायरेक्टर आदित्य चोपड़ा इस फिल्म को इंडो अमेरिकन प्रोजेक्ट के तौर पर बनाना चाहते थे, जिसमें उनकी पहली पसंद थी मिशन इंपॉसिबल के एक्टर tom cruise. इसलिए उन्होंने टॉम को इस फिल्म का ऑफर भी भेजा, जिसे टॉम ने एक्सेप्ट भी कर लिया था। लेकिन हुआ कुछ यूं कि इस फिल्म को करने के बदले tom cruise ने 66 करोड़ रुपए की डिमांड कर दी, जो कि उस समय DDLJ के कुल बजट का 90% था और शाहरुख खान की फीस से 2.5 गुना था। मतलब कि यह बात साल 1995 की है और तब 66 करोड़ रुपए भी बहुत ज्यादा हुआ करते थे। इसलिए मजबूरन आदित्य चोपड़ा को शाहरुख खान को फिल्म में लेना पड़ा। वैसे गाइस, सोचिए कि अगर शाहरुख खान की जगह tom cruise इस फिल्म में होते तो क्या ये इतनी हिस्टोरिकल फिल्म बन पाती? comment सेक्शन में जरूर लिखिए।